जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबों का आपके अपने यूट्यूब चैनल संदीप मैथ्स में। आखिर आप लोगों का इंतजार का समय समाप्त हुआ और रिजल्ट की घड़ी आ गई है। जी हाँ, आज आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आज आएगा बिहार शिक्षक भर्ती का रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, ये सही बात है, कोई फेक न्यूज नहीं है ये। आज शाम को शिक्षक भर्ती का रिजल्ट आने वाला है। अब देखिए कितने बजे आता है, आठ नौ बजे के आसपास कभी भी आ सकता है। तो आज के वीडियो में मैं कुछ जानकारी आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि किनका किनका रिजल्ट, अच्छा एक मिनट, यहाँ पे मैं लिखा हूं कि आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में क्या-क्या बताने वाला हूं, ठीक है ना। सबसे पहला ये है, क्या है क्वालिफाइंग मार्क्स, ठीक है ना, क्या है क्वालिफाइंग मार्क्स ये बताऊंगा मैं आज के वीडियो में। और बताऊंगा what is the rule for reservation, आरक्षण के लिए क्या है नियम, आरक्षण का नियम क्या है, सारा चीज पूरा डीपली हम लोग नहीं जाने वाले। एक छोटा सा जो कंफ्यूजन पिछली बार लोगों को रहा था उसी का केवल मैं यहाँ पर क्लियरेंस करूंगा, ठीक है ना। हालांकि आयोग के द्वारा यह सारा कुछ क्लियर कर दिया गया है, बट ऐसे भी विद्यार्थी होंगे जिन तक, जिन लोगों को पता नहीं होगा, अभी भी कंफ्यूजन होगा, तो मैं यहाँ पर उनको बताने वाला हूँ। वो आयोग के हिसाब से, आयोग में जो कहा गया है, ठीक है ना, उसी के हिसाब से मैं आप लोग यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है ना। इसके बाद बात करते हैं किनका किनका आएगा आज रिजल्ट, ठीक है। सबका तो रिजल्ट आ नहीं सकता क्योंकि आठ से आठ लाख के करीब विद्यार्थियों ने फॉर्म फिलअप किया, सबका तो रिजल्ट आएगा नहीं आज। अच्छा, अट्ठारह तारीख को भी किन्हीं का रिजल्ट हुआ था। अच्छा, बहुत सारे का फाइनल आंसर की भी नहीं दिया हुआ है। आज अगर आप देखिएगा बीपीएससी के ऑफिशियल साइट को खोल करके, तो आप देखिएगा कि किसका, मतलब हेडमास्टर का one two five, sorry headmaster का सिक्स टू एट का और नाइन टेन का कुछ उम्मीदवारों का आंसर की, फाइनल आंसर की जारी हो चुका है, यानी कि रिजल्ट आएगा भी तो उन्हीं में से किसी का रिजल्ट आएगा। तो आज के वीडियो में ये भी बताऊंगा कि आज रिजल्ट किसका किसका आने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स को लेकर के, ठीक है ना। जितने भी अनरिजर्व यूआर कैटेगरी के उम्मीदवार हैं उन लोगों को क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है, मेरिट में आने के लिए नहीं, क्वालिफाई करने के लिए अड़तालीस मार्क्स लाना होगा। अगर वो अड़तालीस मार्क्स से कम लाते हैं, अड़तालीस मार्क्स से कम लाते हैं तो वो ऐसे ही बाहर निकल जाएंगे, उनका मेरिट तो बनेगा ही नहीं बनेगा, ठीक है। और अगर हम लोग बात कर ले बीसी का, तो उनको कितना लाना होगा, चौवालीस। यहाँ तैंतालीस भी हो सकता है, चौवालीस भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि जब आप 36.5% निकालिए किसका, 120 का, तो आपको 43.8 आएगा, ठीक है। तो 43 भी हो सकता है, 44, ऐसे कायदे से देखा जाए तो 44 ही होना चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं। और अगर ईबीसी का बात किया जाए तो 41 मार्क्स, यहाँ भी आपका चालीस दशमलव आठ जीरो हो रहा है, तो 40 भी हो सकता है, 41 भी, बस 41 ही मानकर चला जाए। इसके बाद अगर हम लोग बात कर ले S T, S C, S T और पीएच कैटेगरी और इसके अलावा जितने भी हैं उन लोगों का बत्तीस परसेंट लाना है कितने में, 120। याद रखिएगा ये केवल क्वालिफाइंग मार्क्स है, अगर ये केवल पास हो रहे हैं, ठीक है, क्वालिफाई कर रहे हैं, मेरिट में आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ सीट्स और नंबर ऑफ स्टूडेंट जितने क्वालिफाई किए। अगर मान लीजिए जितना सीट है उससे ज्यादा लोग क्वालिफाई कर रहे हैं तो कट ऑफ, मतलब ये जो कट ऑफ है वो 48 से बढ़ जाएगा, किसका, जनरल का। ये कट ऑफ नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, ये क्या है आपका क्वालिफाइंग मार्क्स है, ठीक है। और अगर मान लीजिए जितना सीट है उससे कम उम्मीदवार ही क्वालिफाई कर रहे हैं तो यही हो जाएगा आपका कट ऑफ। जैसे मान लीजिए ईबीसी में 30 सीट है, मतलब 300 सीट है मान लीजिए, और 41 मार्क्स पास पार करने वाले या 41 मार्क्स तक लाने वाले उम्मीदवार कितने हैं, 200 ही हैं, तो इन 200 को मिल गया, कट ऑफ कितना रह गया, 41 ही रह गया। अब अगर मान लीजिए 300 भी है, मान लीजिए अगर 300 विद्यार्थी भी हैं जो 45, 41 मार्क्स ला रहे हैं, तो 300 को नौकरी मिल गया। अब अगर ये बढ़ जाता है, अब अगर ये बढ़ जाता है, मान लीजिए 350 हो गए, बट सीट कितना है 300 है, तो 50 लोगों को क्या करना होगा, छांटना होगा। तो जो पहले 300 लोगों को लिया जाएगा जिनका मार्क्स हाईएस्ट होगा, जिनका मार्क्स ज्यादा होगा, ठीक है ना। तो ये है आपका रिजर्वेशन। अच्छा, एक चीज और यहां पर जानना है, अच्छा ये तो हम क्वालिफाइंग मार्क्स का बात कर रहे हैं, आगे हम लोग बात करते हैं रिजर्वेशन के बारे में। तो रिजर्वेशन का नियम क्या कहता है, सबसे पहले जो है ना अनरिजर्व्ड कैटेगरी के उम्मीदवारों का सीट को फिलअप किया जाता है, ठीक है। सबसे पहले आरक्षण वाले जो आरक्षित सीट है उनको भरा नहीं जाता है, पहले भरा जाता है यूआर को, ठीक। अब जैसे मान लीजिए यूआर में 200 सीट है, ठीक है ना। अब यूआर वाले का क्वालिफाइंग मार्क्स कितना था, 48 था, ठीक। लेकिन 48 मार्क्स लाने वाले मात्र 150 विद्यार्थी थे, मतलब 150 उम्मीदवार ऐसे थे जिनका 48 या उससे ज्यादा मार्क्स आया था, तो उन लोगों को यहां पर नौकरी मिल गया। अब सीट यहां पर बच गया 50। अब ये जो 50 सीट रह गया इसको भरा जाए किससे, रिजर्व वालों से, ठीक है ना। अनरिजर्व वालों से अब नहीं भरा जा सकता, क्यों, 48 से कम नहीं किया जा सकता, मिनिमम 48 मार्क्स रिजर्व अनरिजर्व कैटेगरी के यानी कि जनरल कैटेगरी के विद्यार्थी को लाना ही पड़ेगा, तभी उनको जॉब मिलेगा। तो मान लीजिए 200 सीट था, 150 लोगों का मार्क्स कितना आया, 48 आया या इससे ज्यादा आया, ठीक है, 48 आया या इससे ज्यादा आया, तो 150 लोगों को यहां पर सीट मिल गया, उनका नौकरी पक्का। बट अब जो 50 बच गए हैं इसको भरा जाएगा किससे, तो इसको भरा जाएगा पहले बीसी, ईबीसी, ठीक है ना, और एसटीएससी, ठीक है ना, एससी और एसटीएससी, इन लोगों से इसको भरा जाएगा। अब आप बोलिएगा क्या सर जो बीसी वाले हैं उन लोगों को भी 48 मार्क्स लाना होगा, तो नहीं, बीसी वाले को क्वालिफाई करने के लिए कितना मार्क्स चाहिए, तो 44 मार्क्स चाहिए। अब बीसी में जिसने जिसने भी 44 मार्क्स लाया है, ठीक है ना, उन लोगों को सीट यहां से दिया जाएगा, ना कि इन लोगों के कैटेगरी से दिया जाएगा। मान लीजिए यहां पर भी सीट है सौ ठो, ठीक है ना, यहां से भी मान लीजिए कितना सीट है, सौ ठो सीट है, तो ये जो 44 मार्क्स जितने भी ला रहे हैं, पहले 50 विद्यार्थी को वहां से सेलेक्ट किया जाएगा और इसमें डाल दिया जाएगा, ठीक है ना। और मान लीजिए कि इसमें 100 सीट था, बस 50 ही विद्यार्थी ऐसे थे जिन्होंने कितना 44 मार्क्स लाया, तो उन 50 को इसमें से सीट दे दिया गया, ये 100 का 100 यहाँ पर खाली रह गया, ये अगली वैकेंसी में फिर चला जाएगा, ठीक है। तो ऐसा ईबीसी और एसटीएससी के साथ भी होगा, जरूरी नहीं है कि इसी को डाला जाए, इसके भी कैंडिडेट को डाला जा सकता है, इसका भी कैंडिडेट को डाला जा सकता है, ठीक है। तो ये छोटा सा नियम था, ठीक है, रिजर्वेशन का। तो आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी के जो विद्यार्थी 48 मार्क्स ला करके नौकरी नहीं पा रहे हैं, मतलब 48 से लेस, यानी कि आप समझ जाइए कि 47 ही लेकर के आए हैं। अगर वो 47 मार्क्स लाते हैं तो वो क्वालिफाई नहीं और उनको नौकरी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर सीट खाली रह गया अनरिजर्व में तो बीसी हो या ईबीसी हो या एसटी एससी हो, इन लोग 44 मार्क्स, ये आपका कितना था, ये 41 मार्क्स, और ये आपका कितना था, उनचालीस मार्क्स, इतना मार्क्स ला करके भी ये लोग अनरिजर्व के कैटेगरी में जा सकते हैं। कब? जब ये वाला खाली रह जाएगा तब, यानी कि 48 मार्क्स लाने वाले विद्यार्थी नहीं मिलेंगे तब, ठीक है ना। तो ये था रिजर्व, सॉरी रिजर्वेशन यानी कि आरक्षण का छोटा सा नियम, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, लास्ट लास्ट में यहाँ पर क्या दिया हुआ है, किनका किनका आएगा रिजल्ट, तो हेडमास्टर का सिक्स टू एट का और नाइन टेन का। तो क्या सारे का आएगा? नहीं, सब लोगों का नहीं आएगा। हेडमास्टर में जितना है सबका आ जाएगा। लेकिन नाइन टेन का बात किया जाए तो मैथ एंड साइंस, ठीक है ना, मैथ्स एंड साइंस का रिजल्ट आने वाला है आज, आज शाम में आ जाएगा, उसका वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा। और नाइन टेंथ में आपका म्यूजिक, ठीक है, नाइन एंड टेंथ में म्यूजिक एंड आर्ट्स, संगीत एवं कला, ठीक है, संगीत एवं कला, या आर्ट्स का मतलब वो क्या बोलते हैं, सोशल साइंस में समझ लीजिएगा, ठीक है, संगीत एवं कला। तो आज की वीडियो में इतना ही जानकारी थी। मिलते हैं आज शाम रात नौ बजे, सॉरी आज रात नौ बजे और रिजल्ट के साथ, और मैं बताऊंगा कि किसका किसका कट ऑफ कितना गया, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद।